ने प्रदान मंत्री नरेंद्र बोदी जी ने आगरक किया देश वासियों से उनके परिवार जनों से हम सब इस उत्सव में भाग लें हम सब मिलकर इस उत्सव को सफल बनाए आज लगबग सौ करोड भारत वासी भारत के नागरिक भारत के मद्दाता चोटे महिने देट महिने के भीतर अपना मत देते हैं देश किस पकार से आगे चले उसके भाग्य विधाता बनते हैं और मैं बानता हूं कि जिस पकार से अभी तक भारत वासी बड़े रूप में मत देने आए हैं आज के चरण में भी बड़ी संक्या में मुंबई के लोग गर्मी के बावजूद वोट देने निकले हैं आज सुबह से ही मैं उत्तर मुंबई में देख रहा हूं के साथ बचते ही लंबी लंबी लाइने चाहे वो दही सर हो चाहे वो ठाकुर कॉंप्लेक्स हो बुरिवली हो या कांदिवली पूर्फ चार कोप मागा थाने या मलाड हर शेत्र में लंबी लंबी खतार देखकर विश्वास और रबल हो जाता है कि भारतवासी और विशेशकर मुंबई कर अपने जिम्मेदारी को आज निभाने बड़ी संख्या में आएंगे मेरा मानना है कि पिछली बार से अधिक इस बार वोटिंग होगी मुंबई में और जनता जनारदन देश के एक उज़ुल पविश्वे के लिए अपना निर्णे देगी मेरे लिए तो ये चुनाओ ये चुनाओ मेरे लिए एक बहुत ही अनोखा और समाधानी मौका था जिसमें मैंने लाखों लोगों से संपर किया लाखों लोगों के बीच जाकर उनकी आशिरवाद प्राती और जो स्वे जो आत्मियता जो स्वागत मुझे मिला है एक मुंबई कर होने के नाते अपने ही लोगों की बीच जाकर वो बहुत ही समाधान का विश्य है मुझे जी के परिवार के साथ समलत है और मुझे जी के परिवार ने जस्पकार से भारत के भविश्य को बनाने का नेड़े लिया मेरा परिवार भी उसके साथ भारत में आगे एक उजूर भविश्य हो उसमें जुड़ा है दोनों बच्चे बाहर से आए हैं मुंबई के मुंबई कर होने के ना थे अपनी जिम्मेदारी निभाने के कि अच्चे र स्वारत में जुड़े पीस्टेश में जोë खुड़ा